हेलो गेस वेलकम बेक टो अगेन आटेक अब इंदी यूटूब चेनल और मेरा नामे दुरूवीन सो गेस आज की इस ब्राणने वीडियो में बात करने वाला है कि जेमेल इमेज नोट सोविंग ओन यूर आईंडरोड डिवाइस बहुत ही सारे एंडरोड यूजर्स ने रिपोर्ट किया है कि हमारे जेमेल में एक्स्टरनल इमेज सो नहीं हो रहा है एंडरोड यूजर्स का केना है कि इस इशू को अपने एंडरोड की तरफ से कैसे फिक्स करें सोग इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने अपी तक मेरी चनल को like comment से subscribe नहीं किया है तो please like comment से subscribe कर दिजे इस वीडियो को पूरे end तक देखना ताकि इस problem का आपको particular solutions मिल जाए सबसे पहला solution एए है कि आपको Gmail या तो email applications में 100 image का turn on कर देना होगा उसके लिए सबसे पहले आपको Android की home screen से आपको email या तो Gmail को open कर लेना होगा open करने के बाद आपको left hand side corner पे 3 lines दिख जाएगा 3 lines पे tap करने के बाद आपको scroll down करके second last options मिल जाएगा settings का settings में जाने के बाद यहाँ पे आपको gs account में problem सो हो रहा है उस account को select कर लेजे आपके पस email हो तो आपके settings में यहाँ पे 100 image का एक options मिल जाएगा उसको turn off हो तो simply turn on कर देना होगा Gmail वाले section में आपको image component में जाने के बाद यहाँ पे always display external image को आपको turn on कर देना होगा आप अपने Gmail email के हिसाब से आप इस settings को turn on करके आप easily again आप refresh कर लीजी उसके बाद easily आपका image का problem fix हो जाएगा second solutions की बात करें तो यहाँ पे आपको Gmail या तो email applications को up to date कर लेना होगा उसके लिए सबसे पहले आपको play store को pre Android OS में open करने के बाद top corner में search bar दिख जाएगा search bar में आपको search कर लेना होगा Gmail या तो email का search करने के बाद यहाँ पे आपको email या तो Gmail का कोई भी update दिखे तो simply latest version से आपको update कर लेना होगा इस two solutions को अपने Android OS में apply करने के बाद easily आप image component का problem को fix कर सकते हो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगे तो please like comment से subscribe आपके friend को पी share कर देना था कि एसी amazing tips and tricks आपके लिए आता रहू thank you so much